tunisha sharma suicide case में हाल ही में एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है और एक चौंका देने वाली बात का खुलासा किया है वकील ने। सभी के ये बात जानकर होश उड़ गए हैं। पूरी स्टोरी आपको इस वीडियो में बताएंगे कि क्या है बात और क्या नया अपडेट सामने आया है इस स्टोरी में। उससे पहले मेरे चैनल Celebrity Duniya को सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसा कि आप सबको पता है, tunisha sharma suicide case में आए दिन रोज़ नए नए खुलासे हो रहे हैं, नए नए मोड़ आ रहे हैं और नई नई बातें सामने आ रही हैं और अभी तक कोई कंक्लूजन सामने नहीं आया है। sheezan khan के वकील ने कोर्ट के सामने एक बहुत चौंका देने वाला खुलासा किया है। वकील शैलेंद्र मिश्रा ने बताया कि जब तुनिषा का शीज़ान से ब्रेकअप हो गया था तो उसने डेटिंग ऐप टिंडर पर अपना प्रोफाइल बनाया था और इस डेट ऐप से वो एक अली नाम की लड़की से उसके साथ उसकी फ्रेंडशिप हुई और उसको तुनिषा ने डेट भी किया था। सुसाइड से पंद्रह मिनट पहले भी तुनिषा ने अली नाम के इस लड़के से बात की थी और तुनिषा की माँ को इस अली के साथ तुनिषा की फ्रेंडशिप के बारे में पता था। तुनिषा इस लड़के को डेट कर रही थी शीज़ान के ब्रेकअप के बाद से। वकील ने कोर्ट में रोल रिकॉर्डिंग्स भी पेश की और सारी डिटेल कोर्ट के सामने पेश की है। सो उन्होंने साबित करा है कि शीज़ान से कांटेक्ट में नहीं थी तुनिषा, बल्कि इस अली नाम के लड़के के साथ उसका कांटेक्ट था। शीज़ान के वकील ने तो ये सारी दलीलें कोर्ट में दे दी। अब तुनिषा के वकील ने टाइम मांगा है, कुछ डिफेंस में कुछ सबूत भी दिए हैं और थोड़ा वक्त भी मांगा है ताकि वह और जवाब उन्हें क्लियर दे सके कोर्ट को। लिहाजा कोर्ट ने उन्हें ग्यारह जनवरी तक का टाइम दे दिया है। अब अगली सुनवाई ग्यारह जनवरी को होने वाली है और आगे इस केस में क्या खुलासे होने वाले हैं उसका भी पता चलने वाला।